नमस्कार दोस्तों, मैं ROHIT CHAUHAN आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ उपस्थित हुआ हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, जैसे कि आज आपने थंबनेल तो देख लिया होगा, इसमें फ्रेंड्स हम आज हम जानेंगे कि टॉपर बनने के 20 नियम क्या हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को आपको शुरुआत से अंत तक देखनी है, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करनी है। और फ्रेंड्स, आप नीचे आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, उसमें हमने एक सेपरेट प्लेलिस्ट बनाई है, प्लीज़ उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो थोड़ी बहुत भी पसंद हो तो आप लाइक करना है और दोस्तों में शेयर करना है। और हाँ, अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट किए हैं तो फटाफट हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जो रेड वाला जो बेल आइकन है उसको ऑन रखनी है, ताकि फ्रेंड्स आपको लेटेस्ट वीडियो के जो नोटिफिकेशन है वह फ्रेंड्स आपको समय पर मिलती रहे। और चलिए फ्रेंड्स, सेशन करते हैं स्टार्ट। तो, तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको क्या करना है कि नियमित तय समय पर पढ़ाई करनी है आपको। पहले आप एक प्रॉपर एक टाइम टेबल बनाएं कि हमको क्या करना है और क्या नहीं करना है, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, हमें नई चीज़ सीखनी है और समझनी भी होगी, ठीक है। आप देखिए, हमें रोज़ एक न एक नई चीज़ हमें सीखनी होती है और जो भी आपके कॉन्सेप्ट हो, होते हैं उसको आपको क्लियर करने होते हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, स्मार्ट स्टडी करें। देखिए, पढ़ने के कई सारे तरीके होते हैं, ठीक है, तो उन तरीकों को आप आजमा सकते हैं। तो कहने मतलब क्या है कि कोई भी काम करें एकदम अच्छे तरीके से करें, कायदे से करिएगा। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, मैंने पहले भी कहा था और फिर से कहता हूँ कि आप नोट्स तैयार करें, हैंड रिटन नोट्स तैयार करें जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल व हेल्पफुल होंगे। नेक्स्ट फ्रेंड्स है कि हर एक टॉपिक को कॉन्सेप्ट वाइज समझें। मैंने इससे इससे पहले भी कई सारे वीडियोस बनाए हैं, कई सारे वीडियोस बनाए हैं, उनमें सब में हमने कहा है कि फ्रेंड्स देखिए, कोई भी आप तैयारी करें कोई दिक्कत नहीं है, पर you should know the proper syllabus. और उस सिलेबस में देखना होता है कि कौन सा हिडन सिलेबस है, कौन सा छिपा हुआ सिलेबस। ज़रूरी नहीं है वो सिलेबस के अंदर से ही आ हो सकता है, सिलेबस से बाहर भी आ सकता है। तो कहने मतलब यह है कि हर एक टॉपिक को कॉन्सेप्ट वाइज समझें। और ये तो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, रिवीजन करते रहें। जो फ्रेंड्स जो आप डे टू डे आप पढ़ते हैं, एक टाइम बनाइए। अभी मैंने कहा था आपसे थोड़ी देर पहले ऊपर कि एक टाइम टेबल ज़रूर बनाएं।
और उस टाइम टेबल में <clears throat> आप रिवीजन ज़रूर करें। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, प्रश्न पूछने पर कभी भी संकोच ना करें, ठीक है, डरे ना, घबराए ना, जो भी मन में दुविधा हो प्रश्न आप ज़रूर पूछें, संकोच बिल्कुल भी ना करें। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, mock test, model paper solve ज़रूर करें। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको टॉपर बनना है, सब चाहते हैं टॉपर बने, सिलेक्शन हो, नौकरी मिले, तो इन चीज़ों को आपको अपनाना ही पड़ेगा। तो मॉक टेस्ट व मॉडल पेपर आप सॉल्व ज़रूर करें, ठीक है। जब आपका टॉपिक फिनिश हो जाए, you should do do model paper या मॉक टेस्ट। परीक्षा में कठिन सवालों पर ज़्यादा वक्त बर्बाद ना करें, बहुत ज़रूरी बात है, ठीक है। आपको जो चीज़ इजी आती है उसको सबसे पहले आप करें, फिर जो मॉडरेट हो उसको देखें, जो नहीं आती है उसको लास्ट देखें, क्योंकि उससे समय बहुत ज़्यादा ही बर्बाद होता है। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, स्वास्थ्य पर ध्यान दें। स्वास्थ्य फ्रेंड्स ये तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो हमें स्वास्थ्य पर हमें ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा तो पढ़ाई व लिखाई सब में मन लगेगा, स्वास्थ्य ही ठीक नहीं होगा तो आप कैसे पढ़ पाएंगे। अगला फ्रेंड्स है, सभी विषयों को प्राथमिकता दें, ठीक है, सभी विषयों को प्राथमिकता दें। अब ये नहीं कि हम भाई एक प्रॉपर सब्जेक्ट लेके चल रहे हैं, एक टॉपिक लेके चल रहे हैं, नहीं, हमें थोड़ा-थोड़ा सभी जो भी विषय है उन पे आप ध्यान रखें, पकड़ मजबूत करें। अगला फ्रेंड्स है, अपनी पुरानी गलतियों से सीखें। फ्रेंड्स जो भी हम हिस्ट्री में गलती करते हैं, इतिहास में गलती करते हैं, उनसे कुछ सीखिए, ठीक है। <clears throat> अभी मैंने कहा था कि भाई आपको नई चीज़ सीखिए और समझिए, और नई चीज़ सीखना ही सीखना है, जो आपने इतिहास में जो गलती करी है उसको, उससे भी कुछ आप सीखिए, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स है, सुनने की आदत डालें। भाई साहब सबसे पहले इस चीज़ को सुनो, वो क्या कह रहा है। अब ये नहीं कि आप बराबर बोलते ही जा रहे हैं, है ना। तो ये कुछ एक नेगेटिविटी के लक्षण होते हैं। तो हमें, हमें क्या रहना है, ऑलवेज पॉजिटिव रहना है, ठीक है। अगला फ्रेंड्स है, मेडिटेट करिए। मैंने कई सारे वीडियोस में हमने कहा है कि देखिए बच्चे, सुबह उठकर आप मेडिटेशन ज़रूर करें, उससे हमारा दिमाग एकाग्र चित्र होता है, कंसंट्रेट होता है, ठीक है। हमें देखो बच्चे, कोई भी पढ़ाई करनी है, हमें उसको कंसंट्रेट होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और उस कंसंट्रेट को, उस एकाग्र चित्त को करने के लिए मेडिटेशन जो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगला फ्रेंड्स है, क्लास में पीछे बैठने से बचें। आप क्लास में आप बैठ बैठते हैं तो प्लीज़ पीछे ना बैठें, ठीक है, क्योंकि पीछे जो बच्चे बैठते हैं ना उन्हें दिखाई देता है ना उन्हें सुनाई देता है, वे अपनी बातों में लगे रहते हैं और पढ़ाई में हो जाते हैं पीछे। इसलिए बच्चे क्लास में कभी भी पीछे बैठने से बचें, ठीक है। अगला फ्रेंड्स है यहाँ पर ध्यान हटाने वाली चीज़ों से दूर दूर रहें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पहले कहा था कि आप जब भी आप स्टडी करते हैं टीवी, मोबाइल, इन सब चीज़ों से बिल्कुल दूर दूर रहिएगा। टीवी को स्विच ऑफ कर दीजिएगा, मोबाइल बिल्कुल बंद करके रख दीजिएगा और तभी आप पढ़ाई आप अच्छे तरीके से आप कर पाएंगे। ये चीज़ें क्या है, ध्यान को भंग करती है। लाओ थोड़ा फेसबुक चला लें, लाओ व्हाट्सएप चला लें, ये कर लें वो कर लें, ये सब ध्यान भंग करते हैं। तो प्लीज़ इन चीज़ों को आप कर दीजिएगा क्लोज, ठीक है। इन चीज़ों से आप बनाइए दूरी। नेक्स्ट फ्रेंड्स है कमज़ोर विषयों पे अधिक ध्यान। देखिए फ्रेंड, जो आपके कमज़ोर टॉपिक है उन पे ज़्यादा विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब जो चीज़ आपको आ रही है उसे बरोबर समय बर्बाद कर रहे हैं, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगला फ्रेंड्स है अपनी हैंड राइटिंग को सुधारें। आपकी जो हैंड राइटिंग है उस पर विशेष ध्यान दीजिएगा। देखिए बच्चे, मैंने आपसे पहले कहा था कि आप इसके जो भी जो भी आप तैयारी करें, it it doesn't matter, but you should do proper notes. आपको प्रॉपर नोट्स करने चाहिए और एक कायदे से करिएगा, ब्लैक पेन, ब्लू पेन, इन सब का प्रॉपर यूज़ करिएगा। अपनी हैंड राइटिंग को सुधारिए। जबकि जबकि फ्रेंड्स आपको भविष्य में जब भी उसके नोट्स को देखना हो तो उसको हम अच्छी तरीके से उसको हम देख सकें, कुछ समझ सकें, ठीक है। नेक्स्ट फ्रेंड्स है ऑनलाइन वीडियो। ऑनलाइन वीडियो द्वारा टॉपिक को समझें। देखिए फ्रेंड्स, मैंने पहले भी बहुत बार कहा है कि बच्चे जब भी आपको कोई भी टॉपिक आपको समझने में असमर्थ होती है, कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती है, तो आप ऑनलाइन वीडियो के द्वारा आप टॉपिक को आप अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। ये आपके लिए एक बून है, यह एक आपके लिए एक वरदान है, है ना। पहले ज़माने में ऐसा कुछ भी कोई ऑप्शन नहीं होता, आज आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो इन ऑप्शन से आप टॉपर तो अवश्य बन ही सकते हैं। I mean to से सिलेक्शन भी हो सकती है, सरकारी नौकरी भी मिल सकती है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात है and most most important thing is that आलस से पढ़ाई ना करें। अगर शरीर में आलस होगा तो ज़िंदगी में आप पढ़ नहीं पाओगे।
आलस सबसे, इस इंसान का सबसे बड़ा शत्रु होता है। तो बच्चे, अब आप आलस को दूर कैसे भगा सकते हैं? देखिए बच्चे, नियमित आप एक्सरसाइज करिए, योगा करिए, पानी के ज़्यादा सेवन करें, है ना, ज़्यादा जंक फूड ना खाएं, अपना जो घर में खाना बनता है उसको आप इस्तेमाल करें, उसको आप खाएं, उससे आपका शरीर स्वस्थ होगा। जब आपका शरीर स्वस्थ होगा तो पढ़ाई व लिखाई सब में आपका मन लगेगा। जब आपका मन लगेगा तो आपको सिलेक्शन भी मिलेगी। जब सिलेक्शन होगा, है ना, तो आपकी लाइफ एकदम बेटर और एकदम सुखमयी और आनंदमयी हो जाएगी। ठीक है, तो यह फ्रेंड्स हमारे कुछ 20 नियम थे। अगर इस चीज़ को आप फॉलो करते हैं तो definitely you will get success. और फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो थोड़ी बहुत पसंद लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक व सब्सक्राइब ज़रूर करें और हाँ, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करिएगा। ठीक है, और चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक नमस्कार दोस्तों।